तो चलो ठीक है मोहबबत से ही शुरू करते हैं पहले कि अपनी मोहबबत को पूरा कैसे करूं अपनी मोहबबत को पूरा कैसे करूं ना वो दूर जाने देता है ना वो पास आने देता है अपनी मोहबबत को पूरा कैसे करूं ना वो दूर जाने देता है, ना वो पास आने देता है, अजीब ही है उसकी महबब, प्यार भी जताता है और दिल भी तोड़ दिया करता है, तुझसे छोटी-छोटी बातों पर जगड़ना अच्छा लगता है, जब तु मुझे अपना पुच्चु वे भी बोलता है, अच् नहीं हूँ वैसे मैं, जिदी, नहीं हूँ वैसे मैं, पर तेरे सामनी जिद करना अच्छा लगता है, तो ये शायरियों लड़के के लिए जिसकी महबबत की शादी किसी और से हो गई है, तो सुनिए, के रात तस्वीर एक अजीब देखी मैंने, के रात तस्वीर एक अज रात बेचैनी में बीती मेरी, पर रोया नहीं रात बर, लिखना क्या-क्या चाहता था, पर लिखा नहीं रात बर, रकीब के साथ उसकी पहली रात थी, पर उसे सोचा नहीं रात बर, खेल रहा था वो उसके जुल्फों से पर मेरा खून खोला नहीं रात बर मैंने मान लिया वो किसी और की है पर इस दिल ने माना नहीं रात बर अच्छा तो अब टैंशन न सिफ लड़कों को नहीं होती है लड़कों को भी होती है अपनी फैमली की तो उसी पर है कि फुर्सतों का दोर अब खतम हो गया है परेशानियों ने चारों तरफ से घेर सा लिया है अब पता चलते है आटे और सबजी के भाव अब जाना पिता ने कितना कुछ सहा है अपनी आधी रोटी भी तेरे हिस्से में दी है तब जाके तेरी भूप मिटी है और ये जो तुम सो जाते हो ना बेखो फुर्सर से और ये जो तुम सो जाते हो बेखो फुर्सर से सिर पर पिता का हाथ है तब ही सुकू मिला है ना पूच ना पूच महनत उन बच्चों की जिन से खुदा ने उनका बाप ही छीन लिया है आज रोटी मिली तो ठीक वरना कल फिर भू के पेट काम किया है ना कर सकती हूं और ना हो पाएगा कभी ना जाने कैसे पापा ने इतना कुछ किया है दिला कर मुझे महंगी गाडी खुद साइकल पर मिलो चला है मांगुंगी दुआ के उमर मेरे पापा की लंबी हो पर दिलाओंगी वो हर एक चीज जो मेरे पापा को चाहिए बचपन मेरा नवावो वाला गुजरा बुढ़ापा मेरे पापा का महराज़ वाल होना चाहिए अच्छे तो आखरी है ये मेरी मुम्मी के लिए ये कैसी हालत बना रखी है तुने कुछ होश आवास बचा है तो सुन अपने पीछे अपनी मा भी पागल बना रखी है तुने झाल झाल